हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं ट्रिपल आर की, अर्थात Reliance Capital, रिलायंस पावर और रिलायंस कम्युनिकेशन की। और इसमें एक चीज़ आपको बता दूं कि जो Reliance Capital लिमिटेड जो शेयर है उसके संबंध में एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के सामने आई है, उसे तो हम देखेंगे ही, साथ ही साथ जो रिलायंस पावर है उसे भी हम देखने का प्रयास करेंगे कि क्या उससे संबंधित कुछ न्यूज़ निकल के आई हैं या नहीं। इसके अलावा जो रिलायंस कम्युनिकेशन है उसके बारे में भी हम इसमें डिटेल से देखने वाले हैं कि क्या कुछ उसके बारे में भी न्यूज़ निकल के आई है या नहीं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो न्यूज़ निकल के सामने आई है इसमें सीधा लिखा जा रहा है कि हिंदुजा की झोली में आ सकती है अनिल अंबानी की यह कंपनी, प्लान को मिली मंजूरी। अर्थात जो एनसीएलटी है वो उसकी जो मुंबई बेंच है वो फिलहाल Reliance Capital के लिए जो हिंदुजा ग्रुप जो कि इंडस इंटरनेशनल होल्डिंग कम लिमिटेड है उसने लगभग 9,650 करोड़ का जो रिजोल्यूशन प्लान पेश किया था उसको फिलहाल मंजूरी मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके बारे में पूरा डिटेल से यहाँ बताया जा रहा है कि जो एनसीएलटी है उन्होंने मंगलवार को Reliance Capital के लिए हिंदुजा ग्रुप की जो company IndusInd international holdings limited है वो उसको फिलहाल अप्रूवल ये देते हुए नज़र आ रही है उसके रिजोल्यूशन प्लान को। और ये जो एनसीएलटी की मुंबई बेंच ने जो इंडस इंड इंटरनेशनल होल्डिंग के द्वारा सबमिट किया गया था अप्रूवल प्लान, उसे फिलहाल जस्टिस वीरेंद्र सिंह बिष्ट की डिवीजन बेंच और टेक्निकल मेंबर प्रभात कुमार ने प्लान को मंजूरी दे दिया है। अर्थात आगे आने वाले समय में आप देखेंगे कि ये जो Reliance Capital लिमिटेड कंपनी है वो फिलहाल हिंदुजा ग्रुप के अंदर जाती हुई दिखाई दे सकती है। और यहाँ पे ये बता रहे हैं कि जो आई I H L है उसने सेकेंड राउंड की बिडिंग में 2023 को प्लान सबमिट किया था। वहीं आगे इसके प्लान के बारे में थोड़ी ब्रीफ जानकारी भी दी जा रही है कि नवंबर 2021 में आरबीआई ने Reliance Capital के बोर्ड को पूरा भंग कर दिया था और आरबीआई गवर्नमेंट इशूज और अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप के पेमेंट डिफॉल्ट के वजह से बोर्ड को ये फिलहाल जो है भंग कर दिया था। और आरबीआई के नागेश्वर राय वाई को एडमिनिस्ट्रेटर घोषित करते हुए ये जो कंपनी है वो फिलहाल फरवरी 2022 में बोलियों को आमंत्रित की थी और इसी संदर्भ में जो आई I H F L है उसने बोली फिलहाल लगाई हुई थी। वहीं आगे ये बता रहे हैं कि Reliance Capital पे लगभग चालीस हज़ार करोड़ का कर्ज होता हुआ दिखाई दे रहा है और ये जो कर्ज है ये चार आवेदकों ने रेजोल्यूशन प्लान के लिए बोली लगाई थी इस चालीस हज़ार कर को कर्ज को रिकवर करने के लिए। हालांकि जो क्रेडिटर्स की जो कमेटी ने लोअर बिड वैल्यूज के कारण सभी चारों प्लान्स को रिजेक्ट कर दिया था। इसके बाद चैलेंज मैकेनिक शुरू हुआ और इसमें इंडस इंड इंटरनेशनल होल्डिंग्स और जो टोरेंट इन्वेस्टमेंट ने हिस्सा लिया था, जिस जिसमें जो जून 2023 में जो कमेटी बनी थी उसने उन्होंने हिंदुजा ग्रुप को नौ हज़ार छः सौ इकसठ करोड़ का जो अप फ्रंट कैश की बोली के लिए सिलेक्ट कर लिया था। अर्थात इन्होंने जो टोरेंट इन्वेस्टमेंट को जो है सिलेक्ट न करके हिंदुजा ग्रुप को ये सिलेक्ट करते हुए दिखाई दी थी। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं कि फ़िलहाल जो हिंदुजा ग्रुप है उसकी जो पेरेंट कंपनी है उसकी अब रिलायंस कैपिटल होते हुए दिखाई दे सकती है। और इसी संदर्भ में 27 फरवरी को जो रिलायंस कैपिटल का मैनेजमेंट है उसके थ्रू एक एक्सचेंज को अपडेट भी दिया गया है और ये जो अपडेट है इसी संदर्भ में ये अपडेट देते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसकी चर्चा अभी हमने पिछले स्लाइड में कर ली है। अब हम अगर बात करें इसके चार्ट पैटर्न की तो फ़िलहाल ये इसमें चूँकि आप जान रहे हैं कि ये जो रेजुलेशन प्लान के तहत गुजरता हुआ दिखाई दे रहा है, इसलिए ये आईआरपी स्टेज वन में शामिल है, जिसके कारण सिर्फ और सिर्फ जो ट्रेडिंग होता है वो सिर्फ सप्ताह के पहले दिन ही इसमें ट्रेडिंग होता हुआ दिखाई देता है। इसलिए इसमें सोमवार को ट्रेडिंग हुई थी छब्बीस तारीख को और उसके बाद ये फ़िलहाल बंद होता हुआ इसमें दिखाई दिया था। जब सोमवार को इसमें ट्रेडिंग हुई थी तो लगभग ढाई परसेंट की इसमें गिरावट देखी गई थी और ये ग्यारह रुपये नब्बे पैसे पे बंद होता हुआ दिखाई दिया था। जबकि पाँच दिन की अगर हम चार्ट पैटर्न की बात करें तो सात परसेंट का निगेटिव रिटर्न ये निकाल के दिया था। एक महीने में नौ परसेंट का निगेटिव रिटर्न, जबकि छः महीने की बात करें तो छः महीने में इसने तीस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न निकाल के अपने शेयर होल्डर को दिया है। वही एयरटेल डेट की बात करें तो लगभग एक परसेंट का निगेटिव रिटर्न, जबकि अगर हम बात करें एक साल की तो इसमें सैंतीस परसेंट के रिटर्न निकाल के देता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हम बात करें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की तो इसका आप चार्ट पैटर्न देख के ही बता सकते हैं कि ये जो कंपनी एनसीएलटी में क्यों गई है, क्योंकि ये जो इसका चार्ट पैटर्न ये दिखा रहा है कि कभी ये जो कंपनी लगभग तीन हज़ार के आसपास ट्रेड करती हुई दिखाई देती थी, लेकिन इसके मैनेजमेंट के कारण और कर्ज के कारण ये कंपनी फिलहाल डूबती हुई दिखाई दे रही है। बात करें इसके डिलीवरी पोजीशन की तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जब 26 फरवरी को इसमें ट्रेडिंग हुई है तो उसमें तो दो लाख इक्यानवे हज़ार शेयरों की टोटल ट्रेडिंग होती हुई दिखाई दे रही है, जिसमें से पूरा का पूरा इसमें डिलीवरी उठता हुआ दिखाई दे रहा है। जो ये बता रहा है कि इस पे चूँकि भले ही ये एनसीएलटी की प्रक्रिया में ये कंपनी शामिल है, फिर भी इसमें जो इन्वेस्टर हैं वो भरोसा बना के बैठे हैं और अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ इसमें ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन रिटेल इन्वेस्टर से बस एक ही चीज़ इसमें कहना चाहेंगे कि इस कंपनी से जितना दूर रहिए उतना ही अच्छा है, क्योंकि ये जब एनसीएलटी की प्रक्रिया से कोई भी कंपनी गुजरती है तो उसमें तीन संभावनाएँ निकल के सामने आती हैं कि या तो ये कंपनी डिलिस्ट कर दिया जाए, या फिर डिलिस्ट करके फिर रिलिस्ट कर दिया जाए, या फिर जैसे चल रही है वैसे ही रहने दिया जाए। तो अब ये देखना दिलचस्प होगा कि आखिर जब एनसीएलटी की प्रक्रिया फाइनल होगी तो इस पर क्या निर्णय लिया जाता है।
अब हम अगर बात करें रिलायंस पावर की, तो फिलहाल रिलायंस पावर में जब 27 तारीख को मार्केट बंद हुआ है तो ये फिलहाल चौबीस रुपये सत्तर पैसे पे बंद होती हुई दिखाई दी है बीएसई पे, और इसमें लगभग ढाई परसेंट के आसपास गिरावट देखी जा रही है। अब यहीं पे अगर हम बात करें कि क्या इससे संबंधित कुछ न्यूज़ निकल के सामने आया है या नहीं, तो फिलहाल इसमें आप देख रहे हैं कि कोई भी अनाउंसमेंट या न्यूज़ आता हुआ इसमें नहीं दिखाई दे रहा है। जो पिछला जो अपडेट इसमें दिखाई दे रहा है वो फिलहाल 19 फरवरी का अपडेट है, जिसमें सर्टिफिकेट या डुप्लीकेट सर्टिफिकेट से संबंधित अपडेट दिया गया है। और बात करें इसमें कारोबार की, तो यहाँ पे जो डिलीवरी पोजीशन फिलहाल उठाई गई है वो 27 फरवरी को आप यहाँ पे देख रहे हैं जब मार्केट बंद हुआ है तो टोटल इसमें 18 लाख शेयरों की ट्रेडिंग होती हुई दिखाई दे रही है और पूरा का पूरा इसमें डिलीवरी उठता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि ये बता रहा है कि ढाई परसेंट का गिरावट का असर इन्वेस्टरों पे कुछ होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है और जो इन्वेस्टर हैं वो भर भर के माल अभी भी उठाते हुए नजर आ रहे हैं और इसमें अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ तो ट्रेडिंग हो ही रही है, साथ ही साथ अच्छा खासा इसमें डिलीवरी भी उठा उठाया जा रहा है। हालांकि जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनसे बस एक ही चीज़ कहना चाहेंगे कि इस कंपनी में कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क जरूर करिए और जब भी इसमें इन्वेस्टमेंट करना हो तो इस कंपनी के बारे में फुल एनालिसिस करने के बाद ही कोई भी इन्वेस्टमेंट से संबंधित निर्णय लीजिए। अब यहीं पे अगर हम बात कर ले रिलायंस कम्युनिकेशन की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जब 26 तारीख को इसमें कारोबार हुआ है तो फिलहाल ये दो रुपये बाईस पैसे पे बंद होती हुई दिखाई दी है और इसमें पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लगता हुआ दिखाई दिया है। और चूँकि अभी इस ये कंपनी भी एनसीएलटी की प्रक्रिया से गुजर रही है, जिसके कारण ये अभी भी आईआरपी स्टेज वन में शामिल है और यही कारण है कि सिर्फ और सिर्फ इसमें जो सप्ताह का पहला ट्रेडिंग सेशन होता है उसी में ये ट्रेड करती हुई दिखाई देती है। और ये यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रिस्ट्रिक्टेड अकाउंट एंड आईबीसी और रिस्ट्रिक्टेड जो का यहाँ पे मैसेज लिख के आ रहा है, अर्थात इसमें ट्रेडिंग फिलहाल रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है। अब हम अगर बात करें कि क्या इसमें कुछ न्यूज़ निकल के सामने आई है या नहीं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो अनाउंसमेंट या न्यूज़ निकल के सामने आई है फिलहाल 16 फरवरी को निकल के आती हुई दिखाई दे रही है। उसके बाद इसमें कोई भी अभी अनाउंसमेंट निकल के सामने नहीं आता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये जो न्यूज़ निकल के सामने आई थी इससे संबंधित वीडियो हमने भी बनाया हुआ है, उसको हम इसके एंड स्क्रीन में दे देंगे, वहाँ से आप जाके पूरी डिटेल जानकारी ले सकते हैं। अब हम अगर बात करें इसमें 26 फरवरी का जो कारोबार हुआ है उसकी, तो इसमें जो टोटल क्वांटिटी ट्रेड करते हुए ये दिखाई दिए हैं लगभग दो लाख छब्बीस हज़ार शेयरों की टोटल ट्रेडिंग हुई है और पूरा का पूरा इसमें डिलीवरी उठता हुआ दिखाई दे रहा है। जो ये बता रहा है कि ये जो कंपनी है इसमें भले ही ये जो कंपनी एनसीएलटी की प्रक्रिया से गुजर रही है, लेकिन अभी भी इसमें जो इन्वेस्टर हैं भर भर के माल उठाते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन जो रिटेल इन्वेस्टर हैं उनसे एक चीज़ कहेंगे कि इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट करिए, पूरा फुल इसका एनालिसिस करने के बाद ही इन्वेस्टमेंट करिए और जब भी इन्वेस्टमेंट करिए अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क जरूर करिए ताकि आपका पैसा और निवेश दोनों सुरक्षित रहे और साथ में आपका भविष्य भी। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो जिसमें हमने इन तीनों शेयरों की एक एक करके डिटेल से चर्चा कर ली। तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पर मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।